हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Atal tunnel या कहें अटल सुरंग के बारे में। यह विश्व की सबसे लंबी सुरंग है जिसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 3 अक्टूबर 2020 को किया था। तो दोस्तों, Atal tunnel के बारे में जानने से पहले हम लोग थोड़ा इतिहास जान लेते हैं कि टनल क्यों ज़रूरी था और इसकी कल्पना कब की गई थी। दोस्तों, अगर आप अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, भारत में दो जगह है, एक Manali जो हिमाचल प्रदेश में है और दूसरा Leh जो लद्दाख में है। इन दोनों शहरों को एक नेशनल हाईवे जोड़ती है और वो नेशनल हाईवे रोहतांग दर्रा से पास करती है। Manali और Leh पहाड़ी इलाका होने के कारण वहाँ बहुत भारी बर्फबारी होती रहती है, जिसके कारण ये हाईवे साल में छः महीने बंद रहता है। हाईवे बंद रहने के कारण लोगों को आने जाने में, माल ढोने में काफ़ी समस्या होती है। इसी समस्या को दूर करने के लिए Atal tunnel का निर्माण किया गया है। दोस्तों, अब देखते हैं कि टनल बनाने का विचार कब आया था। 1960 में मैरोबियन मिशन की एक रिपोर्ट आई थी जिसमें रोहतांग पास से टनल की संभावना पर विचार किया गया था। उन्नीस सौ तिरासी में सरकार को टनल बनाने का विचार आया था। मोरोबियन मिशन रिपोर्ट में रिपोर्ट के उनचालीस साल बाद उस समय के प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने 2000 ईस्वी में टनल बनाने की घोषणा की थी, लेकिन इस घोषणा के 9 साल बाद भी कंस्ट्रक्शन किसी कारणवश स्टार्ट नहीं हो सकी थी। इस टनल के कंस्ट्रक्शन का कार्य स्टार्ट हुआ 2010 में और इस टनल का नाम rohtang tunnel रखा गया था, जिसे बाद में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा दिसंबर 2019 में बदलकर पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर Atal tunnel या अटल सुरंग रखा गया। चलिए अब कुछ फैक्ट देखते हैं Atal tunnel के बारे में। इसे रोहतांग सुरंग भी कहते हैं। इस टनल का नाम अटल पूर्व भूतपूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पे रखा गया है। इस टनल का निर्माण हिमालय के पीर पंजाल श्रेणी के रोहतांग दर्रा में किया गया है। रोहतांग पास हिमाचल प्रदेश में है। इस टनल का उद्घाटन माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा 3 अक्टूबर 2020 को किया गया। यह वर्ल्ड की सबसे लंबी हाईवे टनल है जो Manali हिमाचल प्रदेश को Leh लद्दाख से जोड़ती है।
इस टनल की लंबाई 9.02 किलोमीटर मीन्स 5.6 माइल, चौड़ाई 10 मीटर 33 फीट और ऊंचाई 3048 मीटर से 3100 मीटर मीन्स 10,000 फीट से 10,171 फीट है। इस टनल को construction company BRO border roads organisation ने बनाई है। इस टनल का आकार हॉर्स शू की तरह है। हॉर्स शू होता है मतलब होता है कि घोड़े का खूंट, जिसे बोलते हैं घोड़े का घोड़े का जो पैर के जो शेप होता है उस शेप का है। इसे बनाने में बत्तीस सौ करोड़ रुपए खर्च हुए। यह टनल Manali और Leh के बीच 46 किलोमीटर की दूरी को कम करती है। तो ये था Atal tunnel के बारे में। अगले वीडियो में हम बात करेंगे दूसरे करंट टॉपिक पे। अगर आपके पास कोई सुझाव हो या शिकायत हो तो आप मुझे बता सकते हैं या कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो कृपया इसे लाइक करें और शेयर करना ना भूलें। Thank you, thanks for watching.